Hello everyone, welcome back to car by three sixty. आज हम बात करने वाले हैं Qj Motors की तरफ से S R C five hundred एक मैसिव चार सौ अस्सी सीसी बाइक के बारे में। डिटेल तक जाने, वीडियो को एंड तक देखें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें इस तरह की अमेजिंग लेटेस्ट बाइक और कार रिव्यूज़ के लिए।
यहाँ पर अप्रॉक्सीमेटली मीटर्स की यहाँ पर लेंथ हो जाती है। इसको सिर्फ कंपेयर एक डायमेंशंस के लिए करने के लिए मैं हंटर थ्री फिफ्टी या सॉरी मीटियोर थ्री फिफ्टी के साथ, मीटियोर ज़्यादा लंबी है, मीटियोर थ्री फिफ्टी के साथ कंपेयर कर देता हूँ, आपको एक आइडिया हो जाएगा। लेंथ जितनी है उससे ज़्यादा दिखने में लगती है, स्पेसिफिकली इसके ये एग्जॉस्ट की वजह से काफ़ी लंबा एग्जॉस्ट मिल जाता है, तो जिसको डेफिनेटली बड़े अच्छे लगते हैं ये ज़रूर अच्छे लगने वाला है। बात करते हैं QJ Motors की इस बाइक के बारे में। अब ये S R C five hundred C C एक मैसिव बाइक है, देखो बढ़िया लग रही है, दिखने में भी सही लग रही है। अब इसकी स्पेसिफिकेशंस जो है वो बता देता हूँ। फोर हंड्रेड एटी सीसी का सिंगल सिलेंडर आपको एयर कूल्ड इंजन ऑफर किया जाता है। हेडलैम्प सेटअप आपको रेट्रो स्टाइल ही मिलेगा, सब कुछ आपको जो है ऑफर किया जाता है हेलोजन सेटअप के साथ ही। यहाँ से आपको ड्यूल पोर्ट जो इसके डिज़ाइन है वो आंखों की तरह लगने वाले हैं। एंड अगर आपको याद होगा ट्रांसफॉर्मर्स मूवी एक आती है, उसमें बम्बल भी है, थोड़ा थोड़ा वैसा इसकी आईज हैं आपको लगेंगी। और <laughs> अगर क्यूटनेस की बात करें तो थोड़ी क्यूट भी लगती है और आपको मिनियन की आईज भी इसके ये ड्यूल हेडलैम्प्स के ड्यूल पॉड इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की याद दिलाने वाले हैं। दोनों के जो कंट्रोल्स हैं डिफरेंट हैं, यहाँ से आप इसको कंट्रोल कर सकते हैं और अलग अलग तरीके से यहाँ शोकेस कर सकते हैं। इसको प्रेस करेंगे तो इसको रीसेट होगा, यहाँ से प्रेस करोगे तो माइल्स और किलोमीटर में ये स्विच होता है। दोनों में उस तरीके से दिखाएगा। Gear position indicator, speedometer, tachometer इस तरफ आएगा, फ्यूल इस तरफ है, टाइम इस तरफ है, न्यूट्रल, फ्यूल और इंजन की ऑप्शन भी सारी यहीं नज़र आने वाली है। ये चीज़ मेरे को अच्छी लगी, ड्यूल वाला सिस्टम बढ़िया लग रहा है। कीज़ आपको दिखाना चाहूँगा इस QJ motor की बाइक की, इस तरीके से फोल्ड हो जाती हैं। और सबसे चीज़ ये देखो कितनी मिनिमलिस्टिक है, कितनी ज़्यादा मिनिमलिस्टिक है, छोटी सी है, आराम से पॉकेट में आ जाएगी, किसी चीज़ को स्क्रैच नहीं लगने वाला। और क्वालिटी की की मुझे बहुत अच्छी लगी है। फ्लिप की ओपन है, लुक्स रियली रियली कूल। शुरुआत करते हैं इसके फ्रंट लुक से, फिर इंजन वगैरह ये सब के बारे में डिटेल में डिस्कस करूंगा। सबसे पहले देखो कि इसकी टेलीस्कोपिक सस्पेंशन अच्छी खासी विड्थ की लग रहे हैं, हालांकि मुझे नंबर ऐसा सच नहीं पता। लाइट्स की बात करें तो हेलोजन सेटअप ही मिलेगा, बड़े आपको पूरा राउंड रेट्रो स्टाइल, इस तरफ भी आपको आ, मिलेगी। इसकी जो इंडिकेटर्स हैं वो भी आपको रेट्रो स्टाइल राउंड ही देखने को मिलेंगे। बल्ब अगेन प्रॉपर जो इसके वो मेटल नाइस, बहुत कंपनीज अब प्लास्टिक देने लग गई हैं, बट QJ Motors ने यहाँ पर कॉस्ट कटिंग नहीं की। टायर साइज की बात करें तो नाइनटीन इंचेस का मैसिव एलॉय व्हील आपको ऑफर किया जाता है विद थ्री हंड्रेड एम एम की massive again massive disc brake. Telescopic suspension नीचे तक जो जैसे आती है तो रिफ्लेक्टर आपको यहाँ पर भी ऑफर किया गया है। डिस्क ब्रेक है वो वेंटिलेटेड भी है। सेक्शन की बात करें hundred by ninety nineteen inches है, तो I think बिल्कुल सही साइज यहाँ पर साबित होता है। अब ओवरऑल मुझे लगता है कि एक अच्छा लुक इसको पूरा फ्रंट को मिल रहा है। What do you think, नीचे कमेंट करके ज़रूर बता दें। टॉकिंग अबाउट The side profile of this vehicle, आओ इधर आओ। इंजन चार सौ अस्सी सीसी का, पच्चीस पी एस की पावर, छत्तीस न्यूटन मीटर्स की मैसिव टॉर्क जनरेट करता है इसका इंजन, और साइज भी काफ़ी बढ़िया आपको देखने को लगता है। अब इसकी सबसे अच्छी चीज़ मुझे ये लगी कि ये मैट ब्लैक फिनिश में आता है, तो काफ़ी ज़्यादा you know blend हो जाता है पूरे व्हीकल के साथ, ऐसा नहीं कि अलग ही शाइन कर रहा है। तो ये चीज़ मुझे काफ़ी अच्छी लगी है। अगर आप ध्यान से देखोगे तो फिनिश है ऊपर ऊपर है, नीचे ब्लैक्ड आउट कर दिया गया है, और फिर आपको एग्जॉस्ट इसका जो है वो सिल्वर क्रोम फिनिश के साथ ऑफर किया जाता है। अगेन इसकी बाइक की साइड लुक तो मुझे डेफिनेटली काफ़ी ज़्यादा रेट्रो के साथ साथ क्लासिक लग रही है। अब बताना चाहूँगा इसकी ओवरऑल सीट हाइट। अभी तो आप डबल स्टैंड पे लगी इसलिए थोड़ी ज़्यादा लग रही, बट आठ सौ एम एम की सीट हाइट है, एक सौ पचपन एम एम का आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है। वैसे तो ग्राउंड क्लियरेंस एक सौ पचपन एम एम कम है, बट इस तरह की बाइक, इस तरह की लुक और इस तरह के डिज़ाइन के साथ I think ठीक ग्राउंड क्लियरेंस है। एक सौ साठ या एक सौ पैंसठ होती तो ज़्यादा अच्छा लगना था। सिटीज़ के लिए काफ़ी ईजी हो जाता है, पॉट होल, स्पीड ब्रेकर्स में आपको काफ़ी ज़्यादा कन्वीनियंस मिलने वाली थी। अब इस बाइक में आपको कलर ऑप्शंस गोल्ड और ब्लैक तो है ही है, यानी कि गोल्डन ब्लैक, दूसरा आ जाता है रेड एंड वाइट, तीसरा आ जाता है इसमें कलर सिल्वर के साथ ब्लैक कॉम्बिनेशन, वो भी दिखने में अच्छा लगता है। हालांकि जो रेड और वाइट का कॉम्बिनेशन है मस्त मक्खन बेस्ट लगता है वो डिजाइन, वो कलर। पीछे की तरफ देखेंगे तो ग्रैब रेल्स आपको इस तरफ ऑफर किए गए हैं सिल्वर फिनिशिंग के साथ। आपको ड्यूल साइड पे ऑफकोर्स इधर भी और इधर भी coil spring telescopic suspension offer की जाती है, बड़ा सारा एग्जॉस्ट के साथ साथ प्रॉपर कवरिंग वगैरह है। और आपको दूसरी चीज़ है दो सौ चालीस एम एम की डिस्क ब्रेक, एंड अगेन जो चीज़ मिसिंग होगी dual channel A B S, A B S आगे भी पीछे भी, बताना भूल गया था इसलिए कह रहा हूँ मिस हो गया। अब पीछे की तरफ अगर आप देखोगे तो ओवरऑल जो अच्छी चीज़ मुझे लगती है कि हर जगह आपको जो मेटल की क्वालिटी है उसे अच्छी तरीके से यूज़ किया गया और काफ़ी हैवी तरीके से हर जगह आपको मेटल मेटल देखने को मिलेगा। तो लुक डेफिनेटली काफ़ी अच्छी लगती है उस वजह से। और अगर हम ओवरऑल बात करें इसके वेट की तो दो सौ पाँच किलो का वेट हो जाता, तो I am sorry ladies, आपके लिए चलाना थोड़ा सा मुश्किल होगा या स्किनी लोगों के लिए। अगर लेडी में दम है जो कि बहुतों में होता है तो वो इसे आराम से चला लेंगे, I think काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगेंगे भी, गलत वे मत लेना लोगों। <laughs> अब बात करते हैं इसके रियर टायर के, जो एक मेरी निराश करने वाली बात मुझे लगती है। अब जो रियर टायर प्रोफाइल है अठारह इंचेस का अलॉय है, दिखने में अच्छा लगता है, डिस्क ब्रेक है, safety okay, dual channel A B S है, सेफ्टी सुपर ओके। लेकिन ओवरऑल जो इसकी विड्थ है, जो अगर हम इसकी पूरे you know tyre profile की बात करें तो मुझे कहीं ना कहीं लगता है कि जो विड्थ है वो थोड़ी सी कम है। अब जिस तरह की ये बाइक है उस हिसाब से इतनी कम विड्थ होना शोभा नहीं देता है इसको। अब माइलेज के लिए तो कंपनी ने ये चीज़ दे दी, लेकिन कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि अगर इसकी विड्थ ज़्यादा होती तो इसकी लुक बहुत अच्छी आती, क्योंकि ये बाइक कोई माइलेज के लिए नहीं, लुक के लिए लेना चाहेगा या लुक्स के लिए, डिज़ाइन के लिए लेना चाहेगा। तो थोड़ा सा ऐसे थोड़ा सा विड्थ और होती फुल टिक हो जाना था। अगर आप हो दिल्ली एन सी आर एरिया से और आपको चाहिए बनेली की कोई बाइक, कीवे, क्यूजे मोटर्स या फिर मोटो मोरिनी की बाइक, तो आपको कहाँ से मिलेगी ये सारी बाइक्स? ये मिलेंगी, और जॉन्टिस की बाइक भी, ये सारे मिलेंगे आपको एक ही फ्लोर पे, एक ही रूफ के नीचे, एक ही जगह पर दिल्ली में। इस नंबर पर आप कॉल या मैसेज कर सकते हो, साथ के साथ इस एड्रेस पर आ सकते हैं। आपको ये सारी बाइक्स बहुत ही बढ़िया प्राइस, डील्स वगैरह, एक कस्टमर सेटिस्फेक्शन अच्छी के साथ मिल जाएंगी, तो चेकआउट ज़रूर कर लें। अब इस एंगल से आपको रियर टायर ज़्यादा अच्छे से दिख रहा होगा कि एक आइडिया लग जाएगा कि किस विड्थ की मैं बात कर रहा हूँ। क्या आपको लगता है इसकी विड्थ ज़्यादा होनी चाहिए थी? नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। बात करते हैं इसके tail lamp setup, proper halogen, side पे भी रेट्रो स्टाइल, इधर भी रेट्रो, क्रोम का फिनिशिंग काफ़ी अच्छी तरीके से की गई है। अगेन इस बाइक को और ज़्यादा रेट्रो बनाती है, देख रहे हो क्रोम क्रोम, तो वही क्लासिक रेट्रो, you know कुछ भी कह सकते हो। आपको क्या लगता है इसका सही वर्ड क्या होगा, कमेंट करके बता दो। कुशनिंग मुझे ही अच्छी लगी, कंपनी ने इसको हाईलाइट भी काफ़ी किया है कि हम पैडिंग बहुत अच्छी दे रहे हैं, और अच्छी चीज़ है थिकनेस काफ़ी ज़्यादा, पैडिंग काफ़ी ज़्यादा दी गई है, जिसकी वजह से I think comfortable rides होने वाली हैं। आप लॉन्ग राइड्स पे जाओगे थकने वाले नहीं हो, चाहे पीछे पर्सन बैठा हो चाहे आगे हो। ये अच्छा है कि ग्रैब रेल साइड पे दिए हैं रदर देन पीछे, तो काफ़ी ईजी हो जाता है बैठना। अब एक ही चीज़ की प्रॉब्लम आती है, सपोज़ किसी की हाइट फाइव सिक्स के आसपास है, जैसे my height is five eight, तो मैं तो सही से बैठ गया, हैंडल बार मैं अच्छे से पकड़ भी पा रहा हूँ, लेकिन अगर किसी की हाइट थोड़ी सी कम हुई बेचारे की, तो वो हैंडल बार पकड़ने के लिए उसको काफ़ी ज़्यादा आगे होना पड़ेगा, तो वो I think थोड़ा कंफर्टेबल नहीं होगा उसके लिए। एंड सेकेंडली, इस बाइक पे अगर मैं ऐसे करके बैठूंगा तो अच्छा नहीं लगूंगा ना। इस बाइक पे बैठ के तो फील ऐसी आनी चाहिए कि पूरा शहर अपना, रात चलता तो सिर्फ अपना ही चलता है, तब मज़ा आता है इस तरह की बाइक पे बैठने का। अब ये वाली साइड प्रोफाइल, फाइव स्पीड का गियर बॉक्स, ये बहुत बड़ी शिकायत है मेरी तरफ से कि इतनी बड़ी बाइक, प्राइस भी अच्छा खासा है, तो यहाँ पर सिक्स स्पीड का गियर बॉक्स होना मुझे लगता है ज़रूरी था। डबल स्टैंड तो ऑफर किया जाता है ऑफकोर्स, मतलब अच्छी बात है किया जाता है, साइड स्टैंड तो है ही। डबल स्टैंड होने से ना काफ़ी हेल्प हो जाती है, because इस वेट, जो इस बाइक का वेट है वो काफ़ी ज़्यादा है, तो मोस्टली आप प्रेफर करना कि इसको डबल स्टैंड पर ही रखना जब ज़्यादा लंबे समय के लिए रखोगे। पार्ट्स वगैरह की quality looks good, at least S R C two fifty से तो मच बेटर है। अब रही बात इसके ओवरऑल कंक्लूजन की। सी, बाइक अच्छी है, sitting position is good, feel आ रही है बहुत अच्छी। यहाँ पर कोई पैडिंग की मिसिंग लगता है, थोड़ा सा नी पैड नहीं है, गर्म होके लगेगा because this is again सारा मेटल। फिफ्टीन पॉइंट फाइव लीटर्स का फ्यूल टैंक मिल जाता है, बट the thing is अगर यहाँ कुछ पैडिंग दे देना तो बाइक की थोड़ी लुक ख़राब हो जाएगी। अब रही बात बैठने की, तो आपको अच्छी चीज़ ये है कि एडजस्टेबल मिल जाती है इसकी ब्रेक फ्रंट वाली, यहीं से आप एडजस्ट कर सकते हो। हालांकि जो क्लच लीवर है उसे आप एडजस्ट नहीं कर पाओगे, यहाँ पर क्लच की ऑप्शन नहीं है, बट ये थोड़ा सा सिल्वर मैट सिल्वर फिनिशिंग में दिया गया, लुक्स गुड। इस तरह फिर से आपको दिखा देता हूँ एक बार कि आपको ये एडजस्टेबल मिल जाती है इसकी फ्रंट ब्रेक, तो ये आपको डेफिनेटली एक बेनिफिट मिलेगा जिससे आप इसको एडजस्ट कर सकते हो और अपने अकॉर्डिंगली ही you know comfortably चला पाओगे। ओके, now the conclusion. अब सीन ऐसा है, इसकी ex-showroom प्राइस है two lakh sixty nine thousand शुरू होती है, ऑन रोड भी आपके लिए यहाँ पर लिख देता हूँ, कलर ऑप्शंस के हिसाब से सारे प्राइस यहाँ पर मैंशनड है।
अब ये बाइक मुझे ऐसा लगता है कि बहुत ज़्यादा लिमिटेड you know लोगों को पसंद आएगी। देखो लंबी है, good, colour option red white अच्छा लगता है, लेकिन QJ Motors अभी अभी ये आए हैं, चार चार इन्होंने एक साथ बाइक लॉन्च कर दी, लेकिन धीरे धीरे इनके अब सर्विस सेंटर्स होंगे, फीडबैक आएगा, हम जैसे लोग रिव्यू करेंगे तब इनका थोड़ा ज़्यादा पता लगेगा। तो थोड़ा रुक जाओ, अर्जेंट है बाइक लेना तो कोई और ले लो, लेकिन रुक सकते हो तो डेफिनेटली इसको और एक्सपीरियंस हमें करने दो, थोड़ा राइड रिव्यू करेंगे, थोड़ा समझेंगे परखेंगे, तब आपको बेटर बता पाएंगे। So this was everything regarding this particular bike. उम्मीद है वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। यहाँ तक देख ही लिया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दें। मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में। Until then drive safe, take care, bye bye.